हेलो दोस्तो हमारे योट्यूब चैनल आयरुवेदिक टिप्स में आप सभी का एक बार फिर्से में स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दमा के रोग से छुटकारा पाने के लिए एक बहुती सरल वे अचूख आयरुवेदिक उपाई बताने जा रहा हूँ ये प्रियोग इतना अचूख है कि केवल 45 दिनों में जो वेक्ति ये बोलता है कि उसने काफी समय से ओशदियों का सेवन किया है और उनको कोई आराम नहीं हुआ है तो मैं उनको बताना चाऊँगा कि आप निमित रूप से सिर्फ और सिर्फ 45 दिनों तक इसका सेवन करें और फिर देखिए दमा का रोग किस तरह से रफू चक्कर हो जाएगा तो प्रियोग को बताने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करना चाऊँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आज ही से सब्सक्राइब कर लें इसके साथ ही में दोस्तों नीचे दिये गए बैल आइकन को आप दबाना न भूलें ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो में अपलोड करू वो आप तक पहुँच सके तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं उस आयरवेदिक प्रियोग के बारे में दोस्तों दमा के रोग से छुटकारा पाने का ये सबसे सरल व अचूख आयरवेदिक कुपाय है केवल 45 दिनों में ही रोगी दमा के रोग से छुटकारा पा सकता है इसका निमित सेवन करने से दमा का रोग बहुत जल रफू चक्कर हो जाएगा बिलकुल ही जो रोगी है व चोटी कटेरी, नीले फूलों वाली, जी हां, सिर्फ और सिफ छोटी कटेरी, सबसे पहले आप छोटी कटेरी को लेकर इसका घंसत्व बना लें, घंसत्व बनाने के बाद इसकी चन्य के आकार की छोटी छोटी गोलियां बना लें और किसी सीशी में भरकर आप इसे रख लें एक एक गोली सुभे और शाम को पानी के साथ नेमित रूप से सेवन करना है केवल 45 दिनों में ही मैं दुबारा से बोलना चाओंगा सिर्फ और सिर्फ 45 दिनों में ही दमा का रोग बहुत जल्द ठीक हो जाएगा जो रोगी है उसको दमा के रोग से छुटकारा मिल जाएगा जो व्यक्ति काफी लंबे समय से दमा के रोग से परेशान है उनको भी इससे पून रूप से लाब मिलेगा तो बहुती कारगर बहुती प्रभावशाली है आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए आप इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए फिर मुलाकात होगी आपसे कुछ अन्य जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद